भारत एक युवा राष्ट्र है विश्व के किसी भी देश की तुलना में यहां सरवाधिक युवा है युवा शक्ती ही भारत की पहचान है फिर भी आजादी के बाद एक लंबे समय तक संसाधनों के अभाव में देश की युवाओं को अवसर नहीं मिल पाते थी प्रधान मंत्री जी ने युवा शक्ती की ऊर्जा और देश की प्रगती में उनका योगदान बढ़ाने के लिए उन्हें विभिन्न योजनाओं से जोड़ा माननिय प्रधान मंत्री जी ने गुजरात के मुख्य मंत्री रहते हुए ही खेलवा खिलाडियों के साथ साथ एथलीट्स और पैरा एथलीट्स को आगे बढ़ाने पर जोड़ दिया योगदान के शारिरिक और मानसिक विगास के लिए उन्होंने प्रधान मंत्री बनने के बाद खेलो इंडिया और फिट इंडिया मुफ्मिंट चलाया और खेलो में गावओं के योगदाने की मुहीम शुरू की भारत में स्पॉर्ट्स के प्रमोशन और पार्टिसिपेशन के लिए लगातार बड़ी निष्ट्रा के साथ प्रयास किये जा रहे हैं कि टैलेंड की पहचान हो कि ट्रेनी हो या फिर चयन प्रक्रिया हो हर तरफ हर स्टेज पर ट्रांस्परेंसी को प्रमोट किया जा रहा है इसका परणाम आंतराश्य मुकाबलों में भारत के प्रदर्शन में भी आज हमारे लोग हमारे नवजवान कुछ नुकुछ कर दिखा रहे हैं हमें देखने को मिल रहा है भारतिय खेल प्राधिकरण ने स्थानिय युवाओं को अंतरराश्य खेलों तथा उलम्पिक के लिए तयार करने और पदक प्राप्त करने के लिए टागिट उलम्पिक पोडियम स्कीम शुरू की जिसके तहत युवा खिलाणियों को वर्ल्ड क्लास ट्रेनिंग के साथ अत्या धुनिक खेल उकरण वा आर्थिक सहायता दी जाती है अंतरराश्ट्रिय खेल प्रतियों गिताओं के प्रतियुवाओं को तयार करने के लिए वर्ष 2018 में खेलों इंडिया यूथ गेम्स की शुरुवात की उसी का परिणाम है कि कॉमन वेल्थ गेम्स, एशियन गेम्स और विश्व चैंपिन्शिप में देश के यूवाओं ने अब तक का सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन किया और ओलंपिक गेम्स में रिकॉर्ड बदक प्राप्त किये वर्ष 2017 से पहले उत्तर प्रदेश में खेल प्रोटसाहन सिर्फ बाते थी खेल प्रतिभाएं सुविधाओं के अभाव में आगे नहीं बढ़पाती थी वर्ष 2017 के बाद मुख्यमंत्री योगिया दित्यनाथ जी ने प्रदान मंत्री जी के विजन को साकार करते हुए युवा शक्ति के प्रोटसाहन से प्रदेश की तरक्की का रोड मैप तयार किया खेल और खिलाडियों को बढ़ावा देने तथा उन्हें अंतर राश्ट्रिय खेलों के लिए तयार करने के लिए अनेक योजनाय चलाई खेल कोटा के तहट सरकारी नौकरी की विवस्था फिर से शुरू की स्थानिय प्रतिभाओं को निखारने के लिए जनपत स्तर पर खेल प्रतियोगिताओं का आयोजन कराया माननिय मुख्यमंत्री जी ने कुष्टी और बैडमिंटन को गोद लेने का निरने लिया जिन्हें राज्य सरकार द्वारा आर्थिक सहयता प्रदान की जाएगी विभिन्न राश्ट्रिय और अंतर राश्ट्रिय खेल प्रतिस परधाओं में उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले युवा खिलाडियों का राज्य स्तरिय सम्मान की आ गया उलम्पिक में स्वन पदक विजेता को 2 करोड रुपए, रजत पदक विजेता को 1 करोड रुपए, कांसे पदक विजेता को 1 करोड रुपए तथा चौथा स्थान प्राप्त करने वालों को 50 लाख रुपए की सम्मान राशी प्रदान की साथ ही प्रदेश के उलंपिक खिलाडियों को 25 लाख रुपए की प्रोथ सहन राशी से संबानित किया जो अन्य खिलाडियों के लिए प्रेरणा बना खेलों में उत्तर प्रदेश की एक अलग ही पहचान है केडी सिंग बाबू, महमद शाहिद और होकी के महान जादूगर मेज़ध्यान चंद ने अपने खेल से पूरी दुनिया में देश का नाम रोशन किया जिनके सम्मान में प्रदान मंत्री जी ने देश के सर्वोच खेल पुरसकार का नाम मेज़ध्यान चंद खेल रत्न पुरसकार रखा आजादी के अमरित महुत्सव की श्रिंखला में आज माननिय प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा उत्तर प्रदेश के प्रथम खेल विश्व विद्याले मेरट का शिला न्यास किया जा रहा है जहां युवाओं को सभी खेलों का विश्व स्तरिय शिक्षन प्रशिक्षन मिलेगा उन्हें भविश्य के ओलंपिक खेलों के लिए तयार किया जाएगा मेरट के खेल सामान पूरी दुनिया में बहुत मशिहूर है प्रधान मंत्री जी के वोकल फॉल लोकल अभ्यान को और गती देते हुए खेल विश्व विद्याले के निर्मान से स्थानिय ओडियो प्यूत पादों को विश्व स्तरिय पहचान मिलेगी और रोजकार के नए अवसर स्रेजित होंगे खेल, खेल विज्ञान तथा खेल प्रध्योगी के विभिन्न पाठ्यक्रमों के साथ प्रशिक्षन एवं शोध कार्य होगा और राश्ट्रिय अंतर राश्ट्रिय प्रतियोगिताओं में प्रदर्शन के आधार पर सनातक की डिग्री दी जाएगी विश्व विद्याले में विशे स्पोर्ट सेंटर वस संस्थाओं के अलावा अत्याधुनिक मैदान, स्वेमिंग पूल, वेलोड्रोम साइक्लिंग ट्रैक और हाइटेक एवं मौदन स्पोर्ट्स इंफ्रास्ट्रक्चर स्थापित होगा युवा शक्ति का जोश और प्रतिभा माननिय प्रधान मंत्री जी के नए और आत्म निर्भर भारत के निर्माण के संकल्प को पूरा करने में महत्वा पूर्ण भूमी का निभा रही है सोची मानदार, काम दमदार